Okay, all of you make your videos visible. We are going to start limits and continuity. आपके क्वेश्चन लूंगा सबसे लास्ट में, और सबसे लास्ट में इसलिए लूंगा कि try to understand the concept. वैसे आप सब कुछ कर चुके हैं। If you have prepared for this 10+2 examination, आपको बोनस मिला है, एक पेपर आप दे चुके हैं। Examination point of view number 1, number 2 basic concepts, क्योंकि वो basic concept and you won't be able to see my face. ठीक है, let us start करते हैं limits and Continuity. बेटा जी मैं पूछूंगा एक या दो ने बता देना, क्योंकि अगर सभी एक साथ कहेंगे ओवरलैपिंग हो जाएगी।
Okay sir.
तो क्या आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं limits and Continuity?
Yes, sir.
Okay बेटा, चलिए we are going to start. लेकिन स्टार्ट करने से पहले all of you close your eye for few seconds. सभी आंखें बंद करेंगे और मैं कुछ बताने जा रहा हूं आपको मैथमेटिक्स का कंसेप्ट, लेकिन be honest, close your eyes all of you. और मैं आपको कह रहा हूं कि आपने जो भी आपके मन में आ रहा है, you can remember और you can recapitulate almost everything, लेकिन एक काम गलती से भी नहीं करना है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को बिल्कुल भी याद नहीं करना है। I repeat, बड़ा म्यूट कर लो जो बीच में आवाज आ रही है। Now what happened, please mute जो बीच में आवाज आ रही है, because क्योंकि मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूं, I am not able to see कि आवाज कहां से आ रही है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आपके माइंड में नहीं आने चाहिए, लेकिन हुआ क्या, वो आपके माइंड में आए। और माइंड में कैसे आए, कुछ इस तरह से उनकी इमेज आपके सामने आई। And if I will say history, आंखें बंद करो, सोचो हिस्ट्री, इमेज कुछ ऐसे है। इंडियन हिस्ट्री अगर बात करें हम, अगर हम बात करें इंडियन ज्योग्राफी, इमेज कुछ इस तरीके से माइंड में आई।
और अगर हम बात करें इकोनॉमी या इनफैक्ट इंडियन इकोनॉमी, पैसा, तो इमेज कुछ इस तरीके से माइंड में आएगी। मे बी डिफरेंट, लेकिन वो दिखने पैसे ही है। लेकिन जब हम बात करते हैं मैथमेटिक्स की तो इमेज कैसे आती है? इमेज आती है सिर्फ M A T H E M A T I C S. Means mathematics का जो कंसेप्ट है उसको हम इमेजेस में नहीं ले पाते हैं, up to tenth standard specially. उस कंसेप्ट को हम सिर्फ मैथमेटिक्स याद है हमको, प्लस माइनस याद है। मैथमेटिक्स का कंसेप्ट जब भी आपको लेना है, we have to take it with images, और इमेजेस से ही शुरुआत करूँगा Limits और Continuity की। अब शुरुआत करने से पहले, जैसे हम अक्सर कहते हैं कि हर चीज की यूटिलिटी है लाइफ के अंदर, इस कंसेप्ट की क्या यूटिलिटी है? और मैं इस चीज को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप सभी प्लस टू मैथमेटिक्स की बुक कर चुके हैं और ये कहीं हमने देखा है कंसेप्ट। Limits के कंसेप्ट की जरूरत कहाँ पड़ रही है? This is integration, this is integration area under the curve. यानी Limits का कंसेप्ट हमने जब लिया, उस कंसेप्ट को लेने के पीछे रीजन क्या रहा? रीजन रहा differentiation, integration and many more thing. अब देखिए इस इंटीग्रेशन में एरिया अंडर द कर्व आप देख पा रहे हैं सभी अपनी स्क्रीन के ऊपर। हो क्या रहा है? A this is lower limit, B this is upper limit. इस कर्व के नीचे का एरिया हमको निकालना है और किस किस के बीच निकालना है? ए और बी के बीच हमको निकालना है। अब जब ये एरिया निकलना है ना, it will be sum of areas of the rectangles. लेकिन sum of the areas of the rectangles में रेक्टेंगल की जो लेंथ आनी है, यहाँ पर वो हाइट है जी, यहाँ पर वो हाइट है, लेंथ is particular की वो वैल्यू y की है, because इस एक्सिस की तरफ हम y की वैल्यू ले रहे हैं। लेकिन जब अलग-अलग रेक्टेंगल्स है ना, उनकी जो विड्थ हम लेंगे वो लेंगे लगभग zero. This is very very important कि डे टू डे लाइफ में लगभग जीरो हमको जरूरत पड़ेगी। Terrestrial distance and microscopic distance, science में पढ़ते हैं हम सभी इस चीज को कि जब तक ये चीजें हमको नहीं पता होगी, साइंस के फेलियर के चांसेस या लॉ के फेलियर के चांसेस ज्यादा कि हमको हर चीज को एक्सपेरिमेंट करना है, चाहे वो टेरेस्ट्रियल डिस्टेंस में हो या माइक्रोस्कोपिक डिस्टेंस में। लेकिन Limits में कंसेप्ट आया क्यों Limits का? Because इस एक एग्जांपल दे रहा हूँ, हजारों एग्जांपल ऐसे कि जब हमको एरिया अंडर द कर्व निकालना है ना, We don't have any problem with length of these rectangles. वो y आएगी, जहाँ पर भी कर्व पे टच होता रहेगा y आएगी, but the problem is with its width. इसकी विड्थ के साथ हमारी मेन प्रॉब्लम रहेगी। मींस ये विड्थ लेनी क्या है, this width, अगर हम इसको x कहते हैं कि x axis है तो हमको लेनी है छोटा सा x, delta x, and that delta x should tend to zero. फर्क है इसमें, this is not equal to zero. ये जो एब्रीवेशन है ना, ये हमेशा कंफ्यूज करती है कि टेंड टू जीरो, ये जीरो है लेकिन जीरो के बिल्कुल नजदीक, एग्जैक्टली जीरो नहीं है। आई रेक्टिफाई, एग्जैक्टली जीरो नहीं है लेकिन जीरो के नजदीक है। तो ये यूटिलिटी है। और Limits में देखिए ओवरव्यू ले रहा हूँ, सिंस ये क्लासेस रिवीजन क्लासेस है तो बड़ी सारी चीजें आपको पहले ही पता होगी। और Limits में what we do, left hand limit and then we have right hand limit. यानी पॉइंट को कहाँ से अप्रोच करना है, पॉइंट को हमको अप्रोच करना है लेफ्ट हैंड लिमिट में, we have to approach the point from left hand side. वही कह रहा हूँ कि चीजों को इमेजेस में हमको मैथमेटिक्स में भी सोचना है। ये कर्व है जी, चलिए यहीं स्पेसिफाई यहाँ क्लियर करता हूँ इन इमेजेस का मतलब क्या है। ये आपका कर्व है, you can see the curve. अब इस कर्व में हो क्या रहा है, x की जब हम वैल्यू डालते हैं ना, हमको y की वैल्यू मिलेगी किसी भी फंक्शन में। कोई भी फंक्शन होगा, जब हम x की वैल्यू डालेंगे we will get the value of y, और इस तरह से हम पॉइंट बनाते हैं तो हमको कर्व मिलता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज and the summary to learn mathematics is, चीजों को इमेजेस में करना है, कर्व में करना है, कर्व में समझना है। हम कर क्या रहे हैं, we are approaching a point C, एक पॉइंट सी को अप्रोच कर रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड से in left hand limit. This is point C, और सी पावर में माइनस लिखा है, ये माइनस सी नहीं है, सी पावर में माइनस का मतलब है सी के लेफ्ट साइड अप्रोच कर रहे हैं जी, लगभग सी तक नहीं जा रहे हैं, सी के left side and right hand limit C को अप्रोच कर रहे हैं, कहाँ से अप्रोच कर रहे हैं जी, we are approaching from right hand side. अब इस सी को हम कहाँ से अप्रोच कर रहे हैं, राइट हैंड साइड से। इसकी जरूरत क्यों पड़ी है बताऊँगा आपको, why we have to approach both these from left hand and right hand side. अब जब हम अप्रोच कर रहे हैं दोनों तरफ से, ध्यान से देखिए, इस जीआईएफ को ध्यान से देखिए, जब हम दोनों तरफ से अप्रोच कर रहे हैं, if our left hand side limit will become equal to right hand, अगर ये दोनों इक्वल हो जाएगी ना तो लिमिट एग्जिस्ट करती है, तभी लिमिट एग्जिस्ट करती है। ध्यान से देखिए यहाँ पर <clears throat> Limit x tends to c, देखिए tends to, this is very very important, ये लिखने का तरीका है। टेंड्स टू सी मतलब सी के ऊपर नहीं है, लगभग सी के नजदीक है, और हम दोनों साइड से अप्रोच कर रहे हैं सी को, लेफ्ट हैंड साइड से और राइट हैंड साइड से। सी के बिल्कुल नजदीक पहुंचकर, चाहे वो लेफ्ट हैंड साइड से या राइट हैंड साइड से, लगभग सी के नजदीक, और कितना नजदीक, उन जो सी से इन दोनों Limits का डिस्टेंस होगा ना लगभग जीरो होगा। एच टेंड्स, डिस्टेंस को एच क्या लेते हैं कि वो डिस्टेंस लगभग क्या होगा, वो डिस्टेंस लगभग जीरो होगा। चलिए अब बात करते हैं डेफिनेशन की। Limit x tends to c, fx exist when left hand and right hand limit exist and both are equal, and the definition is, suppose fx becomes arbitrarily close to some particular finite value L as x become arbitrarily close to some value c. देखिए मतलब क्या है इसका, मतलब बड़ा सिंपल है। एक कर्व को L मतलब जो ये L value है ना, this is the value of y, यानी जो x की वैल्यू आपको डालनी है ना उससे ये वैल्यू आपको मिलनी है। जब x, ध्यान से देखिए, जब x क्लोज हो रहा है c की तरफ, चलो एक साइड से बता रहा हूं अभी, तो जो ये fx की वैल्यू है ना, that is also closing towards L, यानी this thing, अगर इसको हम L मान के चले तो this is the definition of limits and we write it as. कर लेते हैं यही चीज, अगर ऐसा कुछ हो रहा है कि लेफ्ट हैंड साइड से भी अप्रोच कर रहे हैं, राइट हैंड साइड से भी अप्रोच कर रहे हैं, लेकिन दोनों Limits इक्वल नहीं है, लेफ्ट हैंड साइड से कहीं और पहुंच रहे हैं, L की जो वैल्यू, वही बता रहा हूं, द वैल्यू ऑफ L, इस केस में L की वैल्यू यहां तक है और इस केस में जो L की वैल्यू है वो यहां तक है। Means left hand limit is not equal to right hand limit. हम दोनों साइड से अप्रोच तो कर रहे हैं लेकिन दोनों Limits इक्वल नहीं है। It means very very important, limit does not exist, limit exist नहीं कर रही। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, ग्राफिक्स सेम इसी चीज के लिए बता रहे हैं। ठीक है जी, we are approaching both from left hand side and right hand side, red right hand side से, ब्लू लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच कर रहे हैं। अगर ऐसा कुछ मिल रहा है, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट, और इस केस में अगर इस तरीके से है लिमिट they are undefined, वो अनडिफाइंड है। फिर से देखिए, we are approaching from right hand side red, left hand side blue, अगर तो इक्वल है ठीक है, नहीं है means limit does not exist, हमारी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है। चलिए अब बात करते हैं कि left hand limit right hand limit को निकालने का प्रोसेस एक्चुअल में है क्या, किस तरीके से हम लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट को निकालते हैं।
Just a moment, my mouse is not working. Okay, ठीक है, फिर से this is the line, this is say the point we have taken C. इस पॉइंट को हम अप्रोच कर रहे हैं, यहाँ राइट हैंड साइड में बहुत दूर दिखा दिया मैंने, लेकिन इतना दूर है नहीं है, इन दो पॉइंट्स पे अप्रोच करना है, इतना दूर होता नहीं है, बताऊँगा अभी। यहाँ से अप्रोच कर रहे हैं, यहाँ से अप्रोच कर रहे हैं, सी के लेफ्ट साइड में एक छोटे से डिस्टेंस एच के ऊपर, एक छोटे से डिस्टेंस एच, ये जो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस है ना, दिस डिस्टेंस इज एच, ये डिस्टेंस एच है। सिमिलरली यहाँ से यहाँ का जो डिस्टेंस है, this distance is again h, and this h tends to zero, ये लगभग जीरो है। हम अप्रोच कर रहे हैं जी दोनों साइड से। अब जब ये जीरो है, h tends to zero, अब अगर इस पॉइंट को हमको निकालना है ना, ये वाला point, this point will be C से एच कम, और सी के राइट साइड में जो पॉइंट होगा सी से एच ज्यादा, it is C plus H. मतलब जब हमको Limits निकालनी है ना, इन दो पॉइंट्स के ऊपर निकालनी है, and both these limits should be equal. C minus H और सी प्लस एच पर ये Limits इक्वल होनी चाहिए। एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लिख लो इसको अभी, नोटबुक से आपके पास नोटबुक और पेन लिखिए कि Limits हमेशा डिलीटेड नेबरहुड में निकाली जाती है। डिलीटेड नेबरहुड, इस पावर पॉइंट में मैंने ये वर्ड लिखा नहीं है क्योंकि मुझे ये चीज आपको क्लियरली फोकस करके बतानी थी। Limits हमेशा डिलीटेड नेबरहुड में निकाली जाती है। डिलीटेड नेबरहुड का मतलब पॉइंट सी पर नहीं निकाली जाएगी। Limits की बात कर रहा हूं जी, I am talking about limits. Limits की बात हो रही है कि लिमिट हमेशा डिलीटेड नेबरहुड में निकाली जाएगी। अब डिलीटेड नेबरहुड होता क्या है? This is point C, this is C minus H, दूर दिखाया लेकिन इतना दूर होता नहीं है। This is C plus H. बेटा म्यूट कर दो मोहित, ओके दैट्स फाइन। हमने डिलीटेड नेबरहुड का मतलब बता रहा हूं, डिलीटेड नेबरहुड ये पॉइंट्स कवर होंगे, ये कवर नहीं होगा, जिसको कहते हैं डिलीटेड नेबरहुड। Limits हमेशा डिलीटेड नेबरहुड में निकलती है और Continuity जो इसके बाद होती है उसमें इसको भी हम कवर करते हैं और उसको कहते हैं नेबरहुड, यानी ये पूरा डिलीटेड नेबरहुड क्या किया हमने, पॉइंट सी नहीं लिया, टेंड्स टू सी है सारा, सब कुछ टेंड्स टू सी है। तो डिलीटेड नेबरहुड और नेबरहुड का मतलब all these points are covered. We are also taking point C, हम पॉइंट सी को भी ले रहे हैं। चलिए जी, डेफिनेशन की बात करते हैं। फिगर आप देख रहे हैं और फिगर में सब कुछ कवर नहीं किया है। एक एक्स नॉट पॉइंट है, इस एक्स नॉट पर the value of L, this is the value of L, tends to कि जब ये वेरी करेगा इधर को तो ये वैल्यू ऑब्वियस सी बात है ये नीचे को आएगी। एक्स नॉट माइट माइनस डेल्टा पर वाई की वैल्यू होगी एल माइनस एप्सिलॉन, और एक्स नॉट प्लस डेल्टा पर वाई की वैल्यू क्या होगी, wait wait wait, this is L plus epsilon, ये वैल्यू रहेगी। एब्रीवेशन हमने ली है, you have gone through all these things earlier, सिर्फ रिवीजन में बता रहा हूँ। Left hand limit, if the limit is defined in terms of number which is less than a, अगर ये पॉइंट जो हमने एक्स नॉट लिखा है ना, इसको ए कह लेते हैं, then the limits, then the limit is said to be left handed limit and it is denoted by, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये माइनस ए नहीं है जी, this is a और पावर में माइनस ए लिखा है, ये एब्रीवेशन है इसकी, और विच इज इक्विवेलेंट टू, ये देखिए इंपॉर्टेंट है, बताया था मैंने आपको कि इसके लेफ्ट साइड और इसके राइट साइड लेना है at a small distance h, तो लेफ्ट हैंड साइड में हो गया ए माइनस एच और राइट हैंड साइड में हो गया ए प्लस एच, यानी x की वैल्यू ए माइनस एच पड़ेगी लेफ्ट हैंड साइड में, where h tends to zero but should be greater than zero. लगभग जीरो है लेकिन थोड़ा, क्योंकि डिस्टेंस पॉजिटिव ही रहना है, माइनस दस किलोमीटर तो कभी सुना नहीं हमने, हाँ प्लस दस किलोमीटर जरूर सुना है। यानी लेफ्ट हैंड लिमिट में x की वैल्यू हमेशा क्या पड़ेगी, a minus H, a मतलब जिस पॉइंट पर हम लिमिट निकाल रहे हैं। और राइट हैंड लिमिट में क्लियर है, आपके माइंड में आ चुका है सबके कि x की वैल्यू क्या पड़नी है जी, a plus h, और वही चीज x will be positive but h tends to zero, मतलब x को रिप्लेस करना है इन टर्म्स ऑफ h और साथ में बताना है कि h tends to zero, साथ में ये चीज हमको बतानी है। सो बोथ साइडेड लिमिट कैसी होगी फिर, then existence of limit कब होगी, if both these limits, अगर ये दोनों Limits इक्वल हो। तो लिमिट का कंसेप्ट बड़ा क्लियर है जी, left hand limit should be equal to right hand limit, तभी लिमिट एग्जिस्ट करेगी। और बेटा मैसेजेस, मैसेजेस आपके बाद में लूँगा बेटा, जो आप मैसेज डाल रहे हो, and make sure that mathematics की प्रॉब्लम्स के रिगार्डिंग मैसेज आपको डालने हैं। और वैसे I have sent the link of live classes, जिसको वहाँ दिक्कत रहेगी वो अपने मैसेजेस वहाँ डालते रहेंगे। यहाँ पर लाइव क्लासेस में आपके मैसेजेस हम जरूर लेंगे, लास्ट में आपके क्वेश्चंस not messages सबसे लास्ट में लेंगे।
ठीक है जी, एग्जांपल लिया है कि लिमिट निकालनी है कि लिमिट एग्जिस्ट कर रही है या नहीं कर रही है। This is the function, ये फंक्शन है। ये फंक्शन क्या कहता है, एफ एक्स की वैल्यू एक्स प्लस वन है अगर एक्स की वैल्यू जीरो से बड़ी है, और एफ एक्स की वैल्यू एक्स माइनस वन है अगर एक्स की वैल्यू जीरो से छोटी है। अब इस पे नहीं जा रहा हूं मैं, सोल्यूशन जो यहाँ किया है मैं इस पे नहीं जा रहा हूं, मैं उसी प्रोसेस पे जा रहा हूं। बेटा please stop writing these messages, let me focus please, क्योंकि अगर मैं एक टाइम में दो काम कर लूंगा ना, एक तो माउस के साथ वैसे ही दिक्कत आ रही है। ठीक है जी, what I am doing, left hand limit की बात कर रहे हैं, x is greater than zero, ये है जी जीरो। पहले राइट हैंड लिमिट ही लेते हैं, x is greater than zero. तो राइट हैंड लिमिट हमारी निकलती कैसे है बेटा, ध्यान से देखना इस चीज को। Right hand limit is, it is written as limit x tends to, और कहां पर हम लिमिट निकाल रहे हैं, जीरो पर, तो x tends to zero minus, zero से छोटा, सॉरी राइट हैंड लिमिट है zero plus of f x. And what is f x, zero के राइट हैंड साइड में एक्स, ये बड़ा, यहां बड़ा कंफ्यूजन रहता है हमेशा ही कि सर कौन सा फंक्शन ले। बेटा उस फंक्शन के बाद ना, फंक्शन तो ये है एक्स प्लस वन, लेकिन वो फंक्शन कहां डिफाइंड है, वो उसके बाद लिखा है एक्स ग्रेटर देन जीरो पर डिफाइंड है, तो ग्रेटर देन जीरो मतलब जीरो से बड़ा, तो राइट हैंड लिमिट जीरो से बड़े पर लेते हैं हम यहाँ पे, और लेफ्ट हैंड लिमिट जीरो से छोटे पर लेते हैं। तो the value of f x will be, so limit जो मैं लिख रहा हूं बेटा, माउस का प्रॉब्लम है, समझने की कोशिश कीजिए कंसेप्ट को, राइटिंग पे मत जाना। ठीक है जी, एफ एक्स की वैल्यू राइट साइड में आएगी एक्स प्लस वन। लिमिट निकालने का तरीका बता रहा हूं जी। अब राइट हैंड लिमिट में आपको पता है कि एक्स की वैल्यू क्या डालनी है, एक्स की वैल्यू ये पड़ने वाली है जी, राइट हैंड लिमिट यहां पर एक्स की वैल्यू पड़ने वाली है, and this will be zero plus some small h, तो एक्स की वैल्यू जीरो प्लस एच डालिए, तो put x equal to zero plus h, लेकिन यहां बताना भी पड़ेगा कि एच नया लिया आप उठा के, क्वेश्चन में एच कहीं नहीं था, आपने कहीं से उठा के लाया, तो आपको बताना पड़ेगा कि एच है क्या, h tends to zero and undoubtedly h is greater than zero, positive है लेकिन it tends to zero. ठीक है जी, वैल्यू डाल देते हैं। ठीक है जी, वैल्यू हम डाल देते हैं। जब वैल्यू हम पुट करेंगे इसमें, what we will get, right, यहाँ x की वैल्यू जीरो प्लस एच डालनी है जी। अब जो लिमिट है ना, x से h में बदल गई, अब वो x नहीं रहा, हमने उसको h में कन्वर्ट कर दिया, तो h की लिमिट क्या थी, h tends to zero.
अब limit h tends to zero, x की वैल्यू क्या डालनी है जी, zero plus h plus one as it is. अब यहाँ ध्यान देना है जी, h की वैल्यू जीरो पढ़नी है। It is not exactly zero, it tends to zero. ये limit, this is the beauty of limits, this is not the value of function. ये वैल्यू कहाँ है, उसके दाएँ बाएँ कहीं है, यानी एफ एक्स की जो वैल्यू थोड़ी ऊपर नीचे कहीं है, एक्स की वैल्यू कहाँ है, लेफ्ट या राइट, और एफ एक्स की वैल्यू ऊपर को जाएगी वाई एक्सिस पे, यानी राइट हैंड में ऊपर या नीचे कहीं भी जा सकती है, और लेफ्ट हैंड में भी सेम प्रोसेस। एच की वैल्यू जीरो डालिए तो राइट हैंड लिमिट is one. तो हमने क्लियरली ये किया कि right hand limit f x it is equal to one, this is our right hand limit. और सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए। फर्क इतना है कि यहाँ zero minus h function is minus one. ये भी ध्यान देना है कि लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए फंक्शन है एक्स माइनस वन। तो बोथ Limits एक आई माइनस वन, देखिए क्या हुआ, लेफ्ट हैंड लिमिट में वैल्यूज कितना फर्क पड़ गया। वाई एक्सिस पे देखना है जी, वाई एक्सिस पर एक वैल्यू कहाँ आई, एक value it is equal to one right hand. और ये सर्कल ना, this is very important. चलिए एक बार, ये सर्कल का कंसेप्ट ना बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस लाइन के ऊपर बिल्कुल नहीं है रिजल्ट, इस लाइन के ऊपर नहीं है। यहाँ पर वैल्यू आई एफ एक्स की, this is tends to one, और एक एक्स की वैल्यू है, ये एक्स की वैल्यू थी और वाई की वैल्यू टेंड्स टू वन, और ये यहाँ पर एक्स की वैल्यू यहाँ थी और वाई की value tends to minus one. दोनों लिमिट इक्वल है ही नहीं, both limits are not equal, it means limit does not exist. तो बेटा यहाँ तक कोई कंफ्यूजन Limits के बारे में? Your queries please, one by one जी, एक एक करके अपनी क्वेरीज आपने मुझे बतानी है। पक्का? ठीक है बेटा, नेक्स्ट स्टार्ट कर लें और you want rest?
No sir,
okay,
No sir.
रेस्ट में इसलिए पूछ रहा था कि अभी वन वे ट्रैफिक चला हुआ है कि आप सुन रहे हो, you are passive listener and I am just keep on explaining all, I am keep explaining all these things. Is it fine? पक्का समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है?
Yes sir.
ठीक है, ओके बेटा, म्यूट। चलिए, Limits निकालने का ये तो एक यूनिवर्सल तरीका है, यही तरीका है Limits निकालने का। क्या आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं? मुझे लग रहा है कि स्क्रीन पर, Satyam please stop it, Satyam please stop it, you are presenting something. ठीक है जी, तो ये तो था कि Limits को निकालते। मेरी आवाज आ रही सब तक? और इतनी देर से मैं ऑडियो म्यूट कर रखा है। चलिए देखिए बेटा, ठीक है जी। पहला मेथड तो था कि भाई जो जनरल मेथड है कि left hand limit right hand limit निकालनी है, लेकिन इसके तरीके और भी है। सबसे पहला तरीका है Limits को डायरेक्टली निकालने का। कोमल, ओके, डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन में एग्जांपल लिया है जी। ये काम लिमिट के हर क्वेश्चन में करना है जिन क्वेश्चंस को आप डायरेक्टली सॉल्व करना है, कि find the limit when limit x tends to 1 x square plus 1। और यहां कंफ्यूज बिल्कुल मत होना लिमिट और वैल्यू ऑफ द फंक्शन, क्यों लिमिट का कंसेप्ट बड़ा क्लियर है कि लिमिटिंग लगभग और value of the function is exactly at that point. Limit में टेंड्स टू 1, तो जो रिजल्ट आएगा ना that tends to that result. Direct substitution x की वैल्यू 1 डालिए, 1 square plus 1 it is equal to 2, यानी x जब लगभग 1 है तो एफ एक्स लगभग 2 है। इसका मतलब ये है।
Another question, so limit x tends to 1 x square plus 1, the result is 2. एक और क्वेश्चन लेते हैं, डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन, डायरेक्टली हमने सब्स्टिट्यूट किया इसमें, एफ टू वैल्यू डाली है, एफ टू नहीं एक्चुअल में limit x tends to 2 of x square minus 4 upon x minus 3 है, डायरेक्टली वैल्यू डालिए, 4 minus 4 divided by 2 minus 3, the result is 0 upon minus 1, this is 0. This is direct substitution. और Limits को जब आप डायरेक्टली सॉल्व करते हैं, ये काम हर जगह होना है, हर एक में होना है, लेकिन हर जगह ऐसा नहीं होता है। हमारे पास इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स मिलती है। You can take the screenshot of this particular one, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। Indeterminate, we have 7 indeterminate forms, 7 forms है हमारे पास। यानी अगर इस तरह की फॉर्म्स हमारे पास आएगी तो डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन से काम नहीं चलने वाला है। ये 7 forms, these are 7 indeterminate forms. 0 upon 0 की फॉर्म, इंफिनिटी अपॉन इंफिनिटी की फॉर्म, इंफिनिटी माइनस इंफिनिटी की form, 0 into infinity, 0 raise to power 0, 1 raise to power infinity और infinity raise to power 0। These forms are indeterminate forms. और प्लस टू या प्लस वन में जो आपके पास क्वेश्चन थे ना, वो मैक्सिमम इस फर्स्ट इनडिटर्मिनेट फॉर्म के थे। यही क्वेश्चन आपके पास है। I wish you have taken the screenshot. Determinate form, infinity plus infinity is always infinity. Minus infinity minus infinity is minus infinity. 0 raised power infinity, 0 की पावर में जो मर्जी डाल दो, रिजल्ट 0 ही आना है। 0 raised power minus infinity, यहां पर प्रॉब्लम है, it is infinity. Infinity into infinity is infinity. तो इसके जहां इनडिटर्मिनेट फॉर्म आनी है वहां करना क्या है, मेथड को ध्यान से समझना है जी। पहला काम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन हमने कर लिया, डायरेक्ट वैल्यू डाल दी, और अगर डायरेक्ट वैल्यू डालने पर इनमें से कोई भी फॉर्म नहीं आती है, ऑल फाइन, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। इनमें से कोई भी फॉर्म अगर नहीं आती है, आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर इनमें से कोई भी फॉर्म आती है तो वो करना क्या है। पहली form F A is B upon zero, no problem, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहां भी परेशानी हो जाती है कि अपॉन जीरो आ गया, it is infinity, it is infinity. Second क्या आएगा, F A it is equal to B, limit found, जो पहला काम हमने किया, पहला काम तो यही होना है। और ये अब परेशानी यहां शुरू होनी है क्योंकि ये चीजें प्लस टू के सिलेबस में है, प्लस वन और प्लस टू के सिलेबस में आपके यही चीजें। तो अगर जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म आएगी, you can see the examples, यहां वन अपॉन जीरो, the value is infinity. यहाँ पर डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन रिजल्ट मिल गया जी, इनडिटर्मिनेट फॉर्म नहीं मिली। यहाँ पर वैल्यू डालिए, कौन सी फॉर्म मिल रही है, जीरो अपॉन जीरो। मतलब अगर जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म मिल रही है, अब क्या करना है? अगर तो डायरेक्टली जीरो मिल गया, डायरेक्टली इन्फिनिटी मिल गया, जीरो सिर्फ न्यूमरेटर में है या डिनोमिनेटर में है, दो में से एक में चल सकता है, लेकिन दोनों में है, this form is indeterminate form. अब करना क्या है, इनडिटर्मिनेट फॉर्म में आपको क्या क्या करना है, दीज आर द मेथड्स। पहला, फैक्टराइजेशन कीजिए, फैक्टराइजेशन कीजिए, फैक्टराइज करके सिंपलेस्ट फॉर्म में लाइए। यहां एग्जांपल दिया है हमने कि जहां पर फैक्टराइजेशन की गुंजाइश है वहां फैक्टराइज कीजिए। जब हम फैक्टराइज करेंगे we will come to the simplest form, कुछ ना कुछ कैंसिल हो जाएगा। यहां x की वैल्यू माइनस वन डालिए, this is minus three upon minus four, the result is three upon four. तो पहला काम इनडिटर्मिनेट फॉर्म मिल गई जीरो अपॉन जीरो, अगर फैक्टराइजेशन की गुंजाइश है तो कीजिए। अब नेक्स्ट में देखिए कॉन्जुगेट, अब इस कॉन्जुगेट में किया क्या, इस कॉन्जुगेट में कुछ नहीं किया, x माइनस फोर को हमने लिखा under root x whole square minus two square. Just a moment, इस x माइनस फोर को कैसे लिखा, x माइनस फोर को लिखा हमने under root x whole square minus two whole square. A square minus B square का फॉर्मूला लगाइए, under root x minus two into under root x plus two, it is under root x plus two. तो ये कैंसिल हो गया जी, ये डिनोमिनेटर ही हो रहा था सॉल्व, न्यूमरेटर तो एज इट इज है। तो अब x की वैल्यू डायरेक्टली डाल दीजिए, फोर का under root two, the result is one upon four. फिर ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज यूज कीजिए, जहां ट्रिग्नोमेट्रिक कंसेप्ट आ रहा है, जैसे यहां पर x की वैल्यू जीरो डालो, जीरो अपॉन जीरो फॉर्म ही मिलनी है। वैसे एक, अ, कंपटीशन के लिए एक चीज बता दूं, यहाँ पर एल हॉस्पिटल रूल क्योंकि मैंने इस पावर पॉइंट में कवर नहीं किया है, अगर ऐसी सिचुएशंस आती है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को डिफरेंशिएट कीजिए, उसके बाद लिमिट पुट कीजिए, जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म स्टार्टिंग में मिल जाएगी, फिर भी नहीं हो रहा है फिर डिफरेंशिएट कीजिए, L hospital rules, L hospital rules आप इसको कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर हमने ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी अप्लाई की, two sine theta into cos theta, two sine x into cos x, sine two theta का फॉर्मूला, साइन एक्स कैंसिल हो गया, क्या बचा जी one upon two cos x. अब एक्स की वैल्यू जीरो डालिए, cos zero is one, the result is one upon two.
मतलब डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन से काम हो रहा है, ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो हमको अदर मेथड्स ढूंढने पड़ेंगे। फैक्टराइजेशन कर लीजिए, कंजुगेट कर लीजिए, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी या इनमें से किसी फॉर्मूले को अप्लाई कर लीजिए। These are limits of trigonometric function. ये फॉर्मूले we have done in plus one class, ये सारी प्लस वन क्लास में हमने किए ये फॉर्मूले, सम इंपॉर्टेंट limits. ट्रिग्नोमेट्रिक तो इसमें है ही है, साथ में लॉग की, this is log e raised power x exponential and a raised power x exponent form 1 upon x 1 plus 1 upon x raised to power x, it is equal to e limit x tends to infinity। लेकिन करनी कब है ये? जब आपके पास जीरो अपॉन जीरो की फॉर्म आ रही है, otherwise don't disturb, direct substitution से काम आपका चल पड़ेगा। चलिए बात करते हैं Continuity। जब हम Continuity की बात कर रहे हैं तो Continuity किसमें होनी है जी? नेबरहुड में, not in deleted neighbourhood. मतलब चलिए यहीं प्लॉट कर देता हूं कि तीन वैल्यूज, एक लेफ्ट साइड, एक right side, and value of the function, if all these three will be equal, यानी limit x tends to c of f x का मतलब क्या हुआ, इसमें left hand limit right hand limit के इक्वल है तभी लिमिट एग्जिस्ट करेगी, एंड एफ सी मतलब यहां पर भी वैल्यू लेनी है, then the function will be continuous. Function तभी कॉन्टिन्यूअस होगा, वैल्यू limits और साथ में एक्स्ट्रा चीज जोड़ दी, क्या डिलीटेड नेबरहुड से अब किस पे आ गए, नेबरहुड पे। इस पॉइंट के ऊपर भी हमको, इस पॉइंट सी के ऊपर भी वैल्यू लेनी है, लेकिन पहले क्या कर रहे थे हम, इस डिफरेंस को ध्यान से देखिए, पहले हमने वैल्यू कहां ली, थोड़ा डिस्टेंस दूर ले रहा हूं, पहले हम सिर्फ यहां और यहां वैल्यू ले रहे थे, यहां वैल्यू नहीं ले रहे थे, अब इस पर भी लेनी है, that is Continuity. ये कंसेप्ट है Continuity का, ठीक है जी। Continuity at a point definition, A function fx is said to be continuous at any point x equal to c if ये कंडीशंस पूरी करता है, fc exist, fc भी एग्जिस्ट करना चाहिए कि c की जब डायरेक्ट वैल्यू डाल रहे हैं आप, इनडिटर्मिनेट तो नहीं है, then limit should exist, limit भी एग्जिस्ट करनी चाहिए, मतलब left hand limit should be equal to right hand limit. यानी कंसेप्ट क्लियर है Continuity का, मतलब left hand limit should be equal to right hand limit and it should be equal to the value of the function. चलिए यहां हमने पॉइंट सी लिया तो एट पॉइंट सी, और ये क्या चीज है जी, this is what we have written here, ये लेफ्ट हैंड साइड, क्योंकि ये तभी एग्जिस्ट करेगा जब दोनों limits इक्वल होती है। तो this is the definition of Continuity, ये Continuity की डेफिनेशन है, ठीक है जी। वही बात कि हम चीजों को इमेजेस में सोचते हैं हमेशा ही, ये हमारे माइंड की टेंडेंसी है कि चीजें इमेजेस में हमको दिखती है, Graph. Continuous function predictable होते हैं क्योंकि इसमें ना तो कहीं ब्रेक होती है, ना कहीं होल्स होते हैं, ना कहीं जंप्स होते हैं। और ऐसा ग्राफ जिसमें ये तीन में से एक चीज होगी वो ग्राफ कॉन्टिन्यूअस नहीं होगा। ये ग्राफ जब बनाएँगे, ग्राफ बनाने का तरीका वही है जिस तरीके से हम लाइन बनाते हैं, एक्स की वैल्यू डालिए, वाई की मिलती रहेगी, ग्राफ को प्लॉट कीजिए, जहाँ जहाँ जाएगा वो ग्राफ हमको मिल जाएगा। ठीक है जी, Continuity में इसको प्रिंट कर लीजिए माइंड में, ये फंक्शन हमेशा अपनी डोमेन में कॉन्टिन्यूअस है, अपनी डोमेन में, डोमेन से बाहर नहीं कि well within the domain they are continuous. Polynomial function continuous होंगे, रैशनल फंक्शंस कॉन्टिन्यूअस होंगे, रूट फंक्शंस यानी इसमें स्क्वायर रूट, क्यूब रूट, ये functions continuous, trigonometric functions, inverse trigonometric functions, exponential functions and logarithmic functions, these functions are always continuous. तो एनसीईआरटी बुक के कुछ क्वेश्चन लेंगे and before that let's have a break of 1 minute. एक मिनट की ब्रेक ले लेते हैं, कोई दिक्कत बेटा?
No sir.
Okay,
No sir.
you are not suppose to unmute yourself, आपको म्यूट पर ही रहना है।
Okay sir.
तो बेटा अपनी नोटबुक्स और पेन आपके हाथ में होने चाहिए और थोड़ा स्पीड ज्यादा रखनी पड़ेगी क्योंकि पंद्रह दिन में प्लस टू का पूरा सिलेबस कवर करना है, तो क्लासेस will be lengthy और थोड़ा स्पीड आपको बढ़ानी पड़ेगी। और कोशिश करूँगा कि आपकी क्लास एक दिन छूट के हो, आफ्टर वन डे। ठीक है जी, क्वेश्चन लेते हैं एनसीईआरटी बुक से। So this is the question. Examine the continuity of the function fx equal to 2x square minus 1 at x equal to 3. देखिए जहाँ Limits की बात है ना, left hand limit right hand limit जरूरत ही नहीं निकालने की, सीधा डायरेक्ट मेथड यूज कीजिए जो आपको बताए हैं। सब्स्टिट्यूशन से होता है ठीक है, नहीं होता है उसको फैक्टराइज कीजिए, ट्रिग्नोमेट्री क्या है तो ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले अप्लाई कीजिए, अदर फॉर्मूले एक्सपोनेंशियल लॉगरिथमिक के जो भी फॉर्मूले यूज होते हैं वो फॉर्मूले आपको यूज करने हैं। और यहाँ पर fx is 2x square minus 1, we have to check continuity at x equal to 3. Direct substitution इसमें हम कर सकते हैं। Yes, we can do direct substitution. Direct substitution किया, वैल्यू आई 17। बेटा साथ साथ में लिखना है और थोड़ा जल्द, और मैं चाहता हूँ कि आप मुझसे पहले इस काम को कर लें, स्क्रीन पर जो आ रहा है उससे पहले आप इस काम को कर लें। <coughs> ये लिमिट आई क्योंकि डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन से this limit tends to 17, f x at x tends to 3, ये वैल्यू है ये 17, क्योंकि हमने डायरेक्ट किया, left hand right hand limit नहीं निकाली, हमने डायरेक्ट मेथड यूज किया, left hand right hand limit का कंसेप्ट यूज नहीं किया। अब value of the function f three, अब डायरेक्ट वैल्यू, ये एफ थ्री का मतलब क्या है, बेटा चीजों को समझना बड़ा जरूरी है।
थ्री पर ये वैल्यू है सेवनटीन, और ये वाली वैल्यू कौन सी थी? ये वैल्यू थी थ्री के लेफ्ट, थ्री के राइट, यहाँ भी सेवनटीन थी, यहाँ भी सेवनटीन थी, ये दो जगह सेवनटीन थी, लेफ्ट हैंड लिमिट और right hand limit. And at x equal to three हमने डायरेक्ट वैल्यू पुट की। ये फर्क है, वैल्यू यहाँ तो हम डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन कर रहे हैं कि सितारा आ रहा है जी, लेकिन मैथमेटिकली ये सितारा कहाँ आ रहा है? लेफ्ट हैंड साइड में, टेंड्स टू लगभग छोटे डिस्टेंस, यहाँ तो बहुत बड़ा दिखा रहा हूँ, तो ये इमेज मतलब माइंड में इस तरीके से बनानी है कि बिल्कुल नजदीक है इसके। ठीक है जी, तीनों वैल्यूज इक्वल है, seventeen seventeen seventeen, it means the function is continuous. चलिए तीन के लेफ्ट साइड कॉन्टिन्यूअस, तीन या तीन पर ही कहा हमने कि तीन पर कॉन्टिन्यूअस है, फंक्शन तीन पर ही कॉन्टिन्यूअस है, लेकिन इतने से काम नहीं चलना है, Continuity एग्जामिन करनी है हमको। At, okay, at x equal to three पूछा हमसे, f x is continuous at x equal to three, क्योंकि x equal to three पर ही पूछी है, पूरी नहीं पूछी है हमसे। सिर्फ ये इंपॉर्टेंट है समझना है कि Continuity पूछी कहाँ है, सिर्फ थ्री के ऊपर पूछी है। Yes function is continuous, left hand limit right hand limit seventeen, value of the function is seventeen, yes the function is continuous because limiting value of the function is equal to the value of the function. Next question देखिए, is the function f defined by fx equal to x when x is less than equal to one and five, और ये एनसीईआरटी बुक के क्वेश्चन है सभी। If x is greater than one is continuous at x equal to zero, one and two. तीन पॉइंट्स पर पूछी है, पहले तो जीरो पर पूछी है, फिर वन पर पूछी है, फिर टू पर पूछी है। चलिए पहले x less than zero, less than one, sorry less than one, जहाँ भी जाए कोई पता नहीं हमारे को, लेस देन वन की बात कर रहा है सिर्फ, this is x। दूसरा कर, कह रहा है कि x ग्रेटर देन वन, इसकी वैल्यू है हमेशा फाइव। ये इंपॉर्टेंट है चीजों को समझना, तभी कह रहा हूं कि चीजों को इमेजेस में समझना है कि फंक्शन ये कह रहा है कि एफ एक्स की वैल्यू यहाँ x रहने वाली है लेफ्ट साइड में और यहाँ रहने वाली है फाइव, और इसके ऊपर जो वैल्यू है वो क्या है, वो भी कहीं लिखी है इसने, कौन सी वैल्यू होगी, इसके ऊपर भी जो वैल्यू है वन के ऊपर वो वैल्यू है x। Now very important, चलिए x इक्वल टू जीरो पे डिस्कस कर रहे हैं जी, पहले x इक्वल टू जीरो पर Continuity डिस्कस कर रहे हैं और जीरो पर कोई परेशानी नहीं है क्योंकि सिंगल फंक्शन है and that function is x। Zero पर देखिए सिर्फ x है, प्रॉब्लम वन पर है कि वन के लेफ्ट साइड कुछ और है, वन के राइट साइड कुछ और है, वन के ऊपर लिखा है that is x। x equal to zero पर हम Continuity डिस्कस कर रहे हैं।
जीरो पर x की वैल्यू डायरेक्टली जीरो डाल दो, the value will be zero. अब लिमिटिंग वैल्यू भी जीरो होनी है और वैल्यू ऑफ द फंक्शन भी जीरो होना है। दिस इज इंपॉर्टेंट, समझिए इस चीज को क्यों होना है, क्योंकि ये वैल्यू यहां से यहां तक x ही है जी, और x है क्या, we are taking x equal to zero. तो यहां से यहां तक जितनी भी वैल्यू एफ एक्स की आनी है वो क्या आनी है, जीरो आनी है। तो जब सारे में वैल्यू जीरो है, लेफ्ट हैंड साइड ले लो चाहे राइट हैंड साइड ले लो, जीरो के चाहे जीरो के ऊपर ले लो, तो वैल्यू आनी जीरो है, तो फंक्शन इज कॉन्टिन्यूअस। ये फंक्शन क्या है, कॉन्टिन्यूअस है। अब वन के ऊपर बात करते हैं, हम वन के ऊपर बात कर रहे हैं जी, at x equal to one, यहां वन के ऊपर, वन के लेफ्ट साइड में फंक्शन क्या डिफाइन किया है, एक्स, वन के राइट साइड में फंक्शन क्या डिफाइन किया है, फाइव, और वन के ऊपर फंक्शन क्या डिफाइन किया है, एक्स। अब चलिए one by one, left hand limit x, one minus h, h की वैल्यू जीरो, ये आ गया वन। लेफ्ट हैंड साइड में देख लो, x की वैल्यू वन दी है, x one पे निकाल रहे हैं, तो वन माइनस एच, h की वैल्यू जीरो, तो ये वैल्यू आ गई वन, लेफ्ट हैंड साइड में आ रही है वन। अब राइट हैंड साइड में देखते हैं जी, x इक्वल टू वन पे निकाल रहे हैं, लेकिन इसमें तो x है ही नहीं, तो वैल्यू क्या रहने वाली है, फाइव। मतलब left hand limit right hand limit के इक्वल है ही नहीं। पहला काम यहीं पे, पहली चीज डिसाइड हो गई, लिमिट ही इक्वल नहीं है। जब लिमिट इक्वल नहीं है, Continuity का कंसेप्ट आएगा ही नहीं। और इस x के ऊपर यहां पर वैल्यू क्या रहेगी, this value will be at x equal to one, the value will be one. अब देखिए तीन वैल्यूज आई, क्या क्या वैल्यूज आई, इस वन के लेफ्ट साइड में वैल्यू क्या आई, वन, वन के ऊपर वैल्यू आई वन, लेकिन वन के राइट साइड में वैल्यू आई फाइव। ये तीनों इक्वल नहीं है। तीनों इक्वल क्यों नहीं है, डिलीटेड नेबरहुड में ही पहले इक्वल नहीं है, ये लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही है, इसको तो देखने की जरूरत भी नहीं है उसके बाद। तो दिस इज इंपॉर्टेंट। चलिए x इक्वल टू टू की बात करते हैं। तो x इक्वल टू टू पर वही बात है, वन के राइट साइड सारी वैल्यू कितनी आनी है, फाइव। जब सारी वैल्यू फाइव आनी है तो दो के लेफ्ट ले लो, दो के राइट ले लो, जहां मर्जी ले लो, वन के इधर सारी वैल्यू फाइव है। The function is always continuous. तो यानी this value is five, value of the function दोनों आपस में इक्वल है, left hand limit right hand limit, and the F two it is again five. So x greater than one में, क्योंकि वैल्यू सारी क्या आनी है, फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, find all the points of discontinuity of f where f is defined fx equal to x plus 1 when x is greater than equal to 1 and fx equal to x square plus 1 when x is less than 1.
ठीक है जी, अब यहाँ देखिए, यहाँ नहीं बताया कि वन के ऊपर डिफाइन करना है, बिल्कुल नहीं लिखा है कहीं नहीं। यानी हमको जो Continuity डिफाइन करनी है, यही यही मैक्सिमम एग्जाम में यही गलतियाँ होती है। यहाँ कहीं नहीं लिखा है कि वन पे डिफाइन करनी है, हमको जो डिफाइन करनी है वो वन के लेफ्ट साइड भी डिफाइन करनी है, वन डिस्कस करनी है, और कोई डिसकंटिन्यूटी का पॉइंट है तो बताना है। ठीक है जी, वन के left side the function is, one के left side function is x square plus one, और वन के right side the function is x plus one, और वन के ऊपर भी the function is x plus one, one के ऊपर भी। ठीक है जी, लेफ्ट हैंड लिमिट लेनी है जी यहाँ पर। जब हम लेफ्ट हैंड लिमिट में करते क्या है, एक्स की वैल्यू ए माइनस एच, यानी हम एक्स की वैल्यू क्या पढ़नी है, one minus h, left hand limit में फंक्शन ये यूज होना है जी, left hand side x square minus one, वही काम किया है, limit x tends to one minus of f x, f x is x square minus one, और लेफ्ट हैंड लिमिट में एक्स की वैल्यू क्या पढ़नी है, one minus h where h tends to zero. X की वैल्यू डाली, सिर्फ सॉल्व किया, एक्स की वैल्यू जीरो डाली है, लेफ्ट हैंड लिमिट is to. अब राइट हैंड लिमिट में, अब राइट हैंड लिमिट में function x square plus one थोड़ी है, राइट हैंड लिमिट में जो फंक्शन है, राइट हैंड साइड में function is x plus one, तो f x is x plus one, value पढ़नी है वन प्लस एच, तो right hand limit is to. अब वैल्यू ऑफ द फंक्शन कहाँ पर आएगी, पहले में कि दूसरे में? इक्वल टू कहाँ दिया, एक्स इक्वल टू वन पर कहाँ डिफाइंड है, एक्स इक्वल टू वन पर function is defined x plus one, तो एक्स की वैल्यू वन डालिए तो one plus one it is again two, तो वैल्यू ऑफ द फंक्शन, तीनों वैल्यू सेम आ गई, यानी वन के ऊपर ये फंक्शन डिफाइंड है। वन के ऊपर हमने बात कर ली, वन के ऊपर बात कीजिए हमने, वन के लेफ्ट साइड अभी पूरा हमारा रियल नंबर लाइन खाली है, उसके बारे में कुछ नहीं सोचा हमने। वन के लेफ्ट साइड हमने सिर्फ यहाँ तक बात की, इतने में बात कर ली कि यहाँ पर फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, इसके बारे में बात करनी है, इसके बारे में हमको बात करनी है। अब ये फंक्शन है कौन से, these are polynomial function. चलिए एक बार फिर से वापसी जाते हैं। ये फंक्शन हर जगह कॉन्टिन्यूअस है विद इन देयर डोमेन। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्लियर है, एफ एक्स बीइंग पॉलिनोमियल, इसके बारे में बात कर रहे हैं हम, इधर और इधर, यहाँ तक हमने बात की सिर्फ वन के इतने एरिया में। अब किसके बारे में बात कर रहे हैं, इधर की और इधर की। अब f x being polynomial function is continuous, x एक से बड़े के लिए भी एक से छोटे के लिए भी, for all, this is the domain.
अपनी डोमेन में डिफाइंड है जी ये। For all x belongs to real number this function is defined. It means अब कोई पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी है, वन के ऊपर भी ये डिफाइंड है। देखिए वन के ऊपर ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, वन के वन के ऊपर ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है। लेफ्ट साइड में इसकी प्रॉपर्टी ये कहती है कि वैसे ही कॉन्टिन्यूअस है। कोई पॉइंट ऐसा है जहाँ डिसकंटिन्यूट है, डिसकंटिन्यूअस है? No, it means this function has no point of discontinuity. कोई भी पॉइंट नहीं है जहाँ पर फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। वन के ऊपर तो कॉन्टिन्यूअस है ही है, वन के लेफ्ट में जहाँ तक भी आप जाएँगे और वन के राइट में भी दिस फंक्शन इज कॉन्टिन्यूअस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए। Find the relationship between a and b so that the function is defined by and at x equal to three. सिर्फ ए और बी के बीच का रिलेशन निकालना है हमको। ठीक है, तीन चीजें निकालनी है, left hand limit, right hand limit and the value of the function. तीन में से दो से काम चल पड़ेगा क्योंकि दो को इक्वेट करना है, तो left hand limit, right hand limit and value of the function. Left hand limit निकालने का तरीका वही कि put x equal to three minus h where h tends to zero, यहाँ h की वैल्यू जीरो डालिए, लेफ्ट हैंड लिमिट आ गई three a plus one. Right hand limit same process, x की वैल्यू क्या डालनी है, three plus h, right hand limit थी थ्री बी प्लस थ्री, इसकी जरूरत थी नहीं पर हमने फिर भी निकाल दिया। Value of the function at x equal to three, it is three a plus one. अब लेफ्ट हैंड लिमिट में फंक्शन कौन सा आएगा, तीनों डिफाइन करते हैं, थ्री के ऊपर, थ्री के लेफ्ट साइड और थ्री के राइट साइड। थ्री के ऊपर equal to three, the function is a x plus one. Three के लेफ्ट साइड, चलिए थ्री के left side the function is left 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 first a x plus one less than one, it is a x plus one. Three के right side the function is b x plus one, function defined है। अब लेफ्ट हैंड लिमिट में ये फंक्शन लेना है, राइट हैंड लिमिट में ये फंक्शन लेना है और वैल्यू ऑफ द फंक्शन में ए एक्स प्लस वन लेना है। वही काम हमने किया, तीनों वैल्यूज इक्वल है, मतलब ये तो सेम ही आ गई, ये और ये सेम आ गई। It means three a plus one should be equal to three b plus three. Three a plus one it is equal to three b plus three, ये वैल्यू हमको मिली three b plus three equal to three a plus one. This is the relation. ये रिलेशनशिप ही पूछा है, ए और बी के बीच का जो रिलेशन है, this is the relation and the relation is a minus b, it is equal to two upon three.
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट का लास्ट क्वेश्चन लेते हैं। This is very very important के की वैल्यू निकालने के लिए और पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी चार नंबर का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आने जी, जो आज हमने किया है हंड्रेड परसेंट। ये सिर्फ चार नंबर का question examination point of view से है, कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये बेसिक कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। These are very very important. Question है find the value of k so that the function f is continuous at the indicated point. और इंडिकेटेड पॉइंट कौन सा, x equal to pi by two के ऊपर, x equal to pi by two. इसको भी रियल नंबर लाइन पे ले रहे जी, पाई बाय टू और प-, नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री से छोटा या मान लो पाई बाय फोर आ गया, ये ले लेते हैं, और नब्बे डिग्री से बड़ा one thirty five degree, pi plus pi by four, you take it five pi by four, no not five pi by four, कोई भी ले लो, पाई ले लो, थोड़ा दूर ले लो, पाई ले लो पाई बाय टू से। ठीक है जी, चलिए लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल देते हैं। लेफ्ट हैंड लिमिट हमने निकाली, या limiting value x can not be equal to pi by two, ये बड़ा इंपॉर्टेंट। अच्छा रुकिए रुकिए रुकिए, दिस इज इंपॉर्टेंट, ये कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट। यहाँ बड़ा कंफ्यूजन रहता है, और क्योंकि यहाँ ग्रेटर देन लेस देन का कंसेप्ट तो दिया ही नहीं है, यहाँ सीधी बात बताई है equal to and not equal to. चलिए इसकी बात कर लेते हैं, यहाँ पाई बाय टू, चलिए यहाँ जीरो डिग्री शुरू करते हैं और यहाँ पाई की बात करते हैं। ठीक है बेटा, एक्स, ये इसको ध्यान से देखना है। <clears throat> पाई बाय टू पर यहाँ पर वैल्यू है three at pi by two. Again I am repeating, this is very very important. Maximum students को इसमें कंफ्यूजन रहता है कि अब कहाँ जाए लेफ्ट हैंड साइड में। जब पाई बाय टू नहीं है तो इसका मतलब लेफ्ट हैंड साइड में भी f x is k cos x upon pi minus two x, और राइट हैंड साइड में the function is k cos x upon pi minus two x. दोनों जगह फंक्शन यही है जी, क्योंकि equal to pi by two पर थ्री डिफाइंड है, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड जब नॉट इक्वल टू है, यानी पाई बाय टू के नॉट इक्वल टू मतलब चाहे लेफ्ट में ले लो चाहे राइट में ले लो, <clears throat> this function is defined in the left hand side of pi by two as well as in the right hand side of pi by two. Pi by two के ऊपर थ्री डिफाइंड है, ये ध्यान देना इस पर।
ठीक है जी, limit x tends to pi by 2 fx, it is limit x tends to pi by k cos x upon pi minus 2x, x tends to pi by tends to pi by 2, equal to की बात नहीं कर रहा हूं, tends to pi by 2 मतलब x pi by 2 के इक्वल नहीं है। अब x की वैल्यू राइट हैंड लिमिट ले लो, लेफ्ट हैंड निकालनी है लेफ्ट हैंड निकाल दो, हम यहाँ राइट हैंड निकाल रहे हैं, हम यहाँ राइट हैंड लिमिट निकाल रहे हैं। X की value pi by two plus h डालनी है यहां पर। जब ये वैल्यू डालेंगे, when we will solve it, limit h tends to 0 k cos pi by 2 plus h cos 90 plus theta is minus sin theta. वही प्रोसेस यूज किया है, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी यूज की है जी, 0.0 फॉर्म है, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी यूज की है, माइनस साइन थीटा, डिनोमिनेटर में पाई से pi cancel, this is what we will get, minus से माइनस कैंसिल। अब देखिए हमारा फॉर्मूला क्या कहता है, ये टू को बाहर ले आओ, के अपॉन टू बाहर आ गया, ये formula limit h tends to 0 sin h upon h is 1, तो your right hand limit is k upon 2। हम दोनों क्यों नहीं निकाल रहे हैं? देखिए हमको निकालने की जरूरत ही नहीं है, फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, एक निकाल दो, लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल दो या राइट हैंड लिमिट निकाल दो। फंक्शन की वैल्यू तो ऑलरेडी दे रखी है कि value of the function is 3, मतलब जब ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, जब ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, this is very very important, ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है तो हमने राइट हैंड लिमिट निकाली, वो वैल्यू निकली के अपॉन टू, और वैल्यू ऑफ द फंक्शन हमको दे रखी है and that value is 3, मतलब ये तीनों इक्वल होनी चाहिए, जब तीनों इक्वल है तो दो तो इक्वल होगी होगी, के अपॉन टू की value 3, and when you will solve it, k upon two की वैल्यू जब 3 आएगी, के की वैल्यू 6। तो ये question, these are very very important questions and that's all for today's live class. Now I am going to take your queries. आपको कोई प्रश्न पूछना है आप पूछ सकते हैं। जी बेटा, your queries please. It's all clear
Yes, sir.
बेटा? ठीक है, अगर क्वेरीज थोड़ी देर बाद भी आएगी ना, आप मुझे व्हाट्सएप पर या जहां पर भी आप लाइव देख रहे हैं, you can send me your queries, और कोशिश करूंगा आप सभी की क्वेरीज क्लियर करने की।
Sure, sir.
Shall we wind up?
Okay, sir. Yes, sir.
So did you enjoy the class or not? It was lengthy one. Yes sir. Sir जब सामने होता है ना तो यस ही निकलता है हमेशा सबका।
ठीक है बेटा, कल आपके लिए ब्रेक है और परसों we will start with differentiation और दो टॉपिक में कोशिश करेंगे दो लेक्चर में डिफरेंशिएशन को कवर करने की। एक वीडियो व्हाट्सएप पे भी सेंड करूँगा, आपको शेयर करूँगा सभी डोमेन में सोशल मीडिया की, उस वीडियो को देखना है, Limits and Continuity. वैसे व्हाट्सएप पे तो मैंने सुबह भेज दिया था, व्हाट्सएप ग्रुप पे भेज दिया था।